Hello friends, स्वागत है आप सभी का मेरे channel Shiv twinflame journey पर। माय लविंग ट्विन सोल्स, आप सबों को बहुत बहुत प्यार एवं आभार। जितने भी नए सोल मेरे इस चैनल पर आए हुए हैं, मैं सभी का स्वागत करती हूँ। प्रियो, अगर आप इस संदेश से जुड़ पा रहे हैं तो आप एक twinflame, स्टार सीड या लाइट वर्कर हो सकते हैं। प्रियो, एक डीएफ ने लिखा था कि मैम, जो कोलकाता की बेटी के साथ हुआ है उसे सुनकर मुझे बहुत दुख हुआ, हम उनके लिए क्या कर सकते हैं। प्रियो, आज ये वीडियो मैं इसलिए बना रही हूँ क्योंकि वो बेटी एक दिव्य आत्मा थी, वो अपने पर्पस को जानती थी, वो अपने उद्देश्य को पूरा करना चाहती थी, वो ह्यूमैनिटी को, मदर अर्थ को सर्व करना चाहती थी, लेकिन वो उसकी यात्रा पूरी नहीं हो पाई। वो जहाँ भी है उसकी सोल आज जस्टिस मांगती है, न्याय मांगती है। तो हम उनके लिए क्या कर सकते हैं? हम उनके लिए प्रार्थना कर सकते हैं ईश्वर से। अगर आप इस सोल फैमिली के हिस्सा हैं, एक स्पिरिचुअल आर्मी में हैं, तो निश्चित ही आपका भी कर्तव्य है कि आप उनके लिए प्रार्थना करें। आप जानते हैं कि जब एक इंसान इस तरह से चला जाता है तो उसके पीछे जो रह जाते हैं उनका क्या हाल होता है। उस बेटी के सपने टूटे, उसका दिल टूटा, यहाँ तक कि ज़िंदगी भी चली गई। लेकिन क्या इस दर्द को, इस दुख को कोई समझ सकता है? आज उसी को हम देख पा रहे हैं सड़कों पर, समाज, देश में जो हो रहा है कि हर एक इंसान उसके लिए न्याय चाहता है और ये न्याय उस सोल की आवाज़ है, क्योंकि वो स्वयं ये कहता है, I want justice. इस बात को आपने सोचा होगा कि एक बच्चा जो बहुत मेहनत करता है अपना कैरियर बनाने के लिए, उसके सपने होते हैं कि वो आगे बढ़े, वो ह्यूमैनिटी को सर्व कर सके, अपने परिवार के लोगों के सपने को पूरा कर सके। और ये सपना उसका खुद का नहीं होता, बल्कि बहुत से लोगों का सपना होता है। उसके लिए दिन रात मेहनत करता है, बहुत चुनौतियों का सामना करता है, बहुत संघर्षों का सामना करता है और उन तकलीफ़ों का सामना करते हुए वो आगे बढ़ता है। उसे उम्मीद होती है कि वो एक दिन अपने पर्पस को पूरा कर लेगा।
वो चाहता है कि वो लोगों की सेवा करे, वो अपना लक्ष्य जानता है, लेकिन जब वो आगे बढ़ता है तो तमाम प्रकार के बंधन उसके ऊपर आ जाते हैं। ये वही अंतर्द्वंद है जिसका सामना वो हर घड़ी हर पल करता है। लेकिन एक ऐसा समय आता है जब वो टूट जाता है और एक ऐसी स्थिति जब वो खत्म हो जाता है, उसके सपने खत्म हो जाते हैं, उसकी ज़िंदगी खत्म हो जाती है और उसके सपने और ज़िंदगी के साथ उसके घर वाले या उसके साथ रहने वाले लोगों की भी आशाएं टूट जाती है। एक इंसान इस दुनिया से चला तो जाता है, लेकिन उसके पीछे जो लोग रह जाते हैं उनकी ज़िंदगी ज़िंदगी नहीं रहती। क्या हो सकता है इस स्थिति में आप समझ सकते हैं। इस दुनिया में जब एक चोजन वन आता है तो उसके जीवन का एक उद्देश्य होता है। कुछ लोग अपने उद्देश्य को जान पाते हैं, कुछ लोग नहीं जान पाते। कुछ लोग अपने उद्देश्य को पूरा करने के लिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन मार्ग में इतनी चुनौतियाँ आती है, इतनी कठिनाइयाँ आती है, इतने विरोध आते हैं कि वो उन तमाम बातों को सह नहीं पाता और वहीं पर वो खत्म हो जाता है। यहाँ पर मैं यही कहूँगी कि ये एक ऐसा चक्रव्यूह है जिसमें अगर आप इस चक्रव्यूह से निकल गए तो आप एक अर्जुन हैं, और अगर नहीं निकल पाए तो एक अभिमन्यु हैं। आप जानते होंगे कि अभिमन्यु के साथ क्या हुआ था। इतिहास गवाह है कि एक छोटा बालक वीर अभिमन्यु लड़ता रहा, उसके शस्त्र तोड़ दिए गए, उसके रथ तोड़ दिए गए, उसे निहत्था कर दिया गया और उसके वध में कितने ही योद्धा शामिल थे। वो भी एक बलिदान था। अगर हम बात करें नारी के विषय में कि जिस देश में, जिस समाज में नारी को देवी के रूप में पूजा जाता है, आज उसकी क्या स्थिति है।
अगर हम बात करें माँ सीता की या बात करें हम द्रौपदी की, तो जब जब एक नारी का अपमान हुआ है तब तब एक युद्ध हुआ है और ये इतिहास के पन्नों में है, क्योंकि एक नारी का अपमान कभी भी बर्दाश्त नहीं किया जाता। इसके लिए एक व्यवस्था है, एक नियम है और डिवाइन ने इसके लिए न्याय रखा है, क्योंकि न्याय होना ही है, न्याय को आना ही है। होली बाइबल के नए नियम के यूहन्ना अध्याय 11 के 50वें पद में लिखा है, और न यह सोचते हो कि तुम्हारे लिए यह भला है कि हमारे लोगों के लिए एक मनुष्य मरे और न यह कि सारी जाति नाश हो। इस वचन का तात्पर्य क्या है? ये एक प्रोफेसी है जो जीसस क्राइस्ट के विषय में कही गई थी कि उन्हें पूरी मानव जाति के लिए मरना होगा, बलिदान होना होगा। यहाँ पर यही लिखा है कि सारी जाति नाश हो, इससे ज़्यादा ज़रूरी है कि एक मनुष्य मरे। और जीसस क्राइस्ट के बलिदान होने के विषय में भविष्यवाणी बहुत पहले से हो गई थी और वही हुआ। तो आध्यात्मिक स्तर पर अगर हम बात करें तो पूरी मानव जाति के उद्धार के लिए और उनको नाश होने से बचाने के लिए उन्हें बलिदान होना पड़ा। तो यह बात एक मनुष्य के जीवन से कैसे जुड़ी हुई है? इस वचन के पीछे एक बड़ा भेद है जिसे आपको समझने की आवश्यकता है, जो एक मनुष्य के जीवन से जुड़ा हुआ है। जिस प्रकार एक सिक्के के दो पहलू होते हैं, चित और पट, उसी प्रकार दिन और रात, सच और झूठ। अगर कोई चीज़ बहुत चमक रही है तो उसका एक डार्क साइड भी होता है। जब भी इस समाज में, देश में, दुनिया में कोई बहुत बड़ा परिवर्तन या बदलाव होने वाला होता है तो एक बलिदान होता है। आपको मालूम होगा 12 साल पहले क्या हुआ था 2012 में, उस वक्त भी एक बलिदान हुआ था और उसे न्याय मिला। समाज में और देश में बहुत से ऐसे नियम, कायदे, कानून बने जो स्त्रियों के प्रोटेक्शन के लिए थे, उनकी सुरक्षा के लिए थे। आज वही बात एक बार फिर से दिखाई देती है जब कोलकाता की बेटी के विषय में हम देख पा रहे हैं। आज भी वही माहौल है। समाज, देश के लोग सड़कों पर निकल आए हैं न्याय मांगने के लिए, और न्याय उस सोल की, क्योंकि वो स्वयं न्याय चाहता है। उसके सपने थे, उसका उद्देश्य था जिसे वो पूरा करना चाहता था, लेकिन नहीं कर पाया।
तो क्या उसे न्याय मिलेगा? ये एक बड़ा विषय है। तो प्रियो, ये बातें मैं आपसे इसलिए कह रही हूँ क्योंकि आप एक चोजन वन हैं, आप एक वॉरियर हैं। और जो चला गया, जो आया तो था अपने मिशन को पूरा करने के लिए लेकिन नहीं कर पाया, जिसे अब न्याय की ज़रूरत है, उसके लिए आप क्या कर सकते हैं? इंसानियत के नाते, एक स्पिरिचुअल आर्मी में होने के नाते, एक सोल फैमिली में होने के नाते उस दिव्य आत्मा के लिए प्रार्थना करें ईश्वर से कि उन्हें न्याय मिले, मोक्ष मिले, शांति मिले। क्योंकि एक चोजन वन ही होता है जिसका आना कोई नहीं जानता, लेकिन जब वो जाता है तो तहलका मचा के जाता है। पूरी दुनिया उसे जान जाती है कि वो क्या था। तो प्रियो, आपको न्याय के लिए प्रार्थना करना है। जब आप हर दिन अपनी प्रार्थना में जाते हैं तो कम से कम आधा या एक मिनट उस दिव्य आत्मा की न्याय के लिए, उसकी शांति और मोक्ष के लिए प्रार्थना करें। आप जानते हैं कि जब आप किसी को बंधन से मुक्त करते हैं तो आपके बंधन खुलते हैं। जब आप किसी के न्याय के लिए प्रार्थना करते हैं तो आपका न्याय किया जाता है। तो इसलिए कि आप चोजन वन हैं, आपको ये एबिलिटी मिली है कि आप डिवाइन के इतने निकट होते हैं, आपकी प्रार्थनाएँ सुनी जाती है और जब भी आप एक मन होकर दिल से ईश्वर से प्रार्थना करते हैं तो ईश्वर उसका जवाब देते हैं। और डिवाइन भी यही चाहते हैं कि एक चोजन वन को उसका न्याय मिले। और ये तभी होगा जब हम सामूहिक रूप से विश्वास के साथ उनके लिए एक प्रार्थना कर पाएंगे। अगर आप इस बात पर एग्री हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर लिखिए I want justice. निश्चित ही हम एक छोटी सी प्रार्थना करेंगे जो एक श्रद्धांजलि है उनके लिए और उनके न्याय के लिए एक प्रार्थना। तो आइए सामूहिक रूप से एक प्रार्थना करें। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद महान महान सर्वशक्तिमान पिता परमेश्वर आदि और अनंत सृष्टिकर्ता आदि शक्ति, हम आपका धन्यवाद करते हैं। हम आपके प्रिय संतान हैं और आपने हमें अधिकार दिया है। हम धन्यवाद करते हैं। एक सामूहिक रूप से एक प्रार्थना विनती आपके सम्मुख रखते हैं उस दिवंगत आत्मा के लिए जो एक दिव्य आत्मा थी। उसके सपने थे, उसका एक उद्देश्य था, उसका एक पर्पस था और वो अपने इस मिशन को पूरा करना चाहती थी। वो इस संसार में आई तमाम चुनौतियों और विरोधों का सामना किया, लेकिन अपने उस उद्देश्य को पूरा नहीं कर पाई और इस संसार से चली गई। आज पूरा समाज, देश और देश के लोग, उनके घर परिवार के लोग दुखी हैं, तकलीफ़ में हैं, आंसुओं में हैं। उन सबों को शांति दे, ढाढ़स दे, हिम्मत दे। और विशेषकर उस दिवंगत आत्मा के लिए हम न्याय की प्रार्थना मांगते हैं, क्योंकि आप सच्चे न्यायी हैं। कोई भी बलिदान कभी भी व्यर्थ नहीं जाता। आपके सम्मुख न्याय है, क्योंकि आप सब कुछ जानते हैं। आप सच्चा न्याय करने वाले हैं। इसलिए हम आपसे प्रार्थना करते हैं कि उस दिवंगत आत्मा को शांति मिले, मोक्ष मिले, न्याय मिले। और इसके साथ ही इस समाज में, समाज के लोगों की सुरक्षा के लिए नए प्रबंध किए जाए, नए नए कानून प्रणाली और व्यवस्था आए, जिससे आगे लोग प्रोटेक्ट हो सके। उस आत्मा के द्वारा जो भी काम किया गया उसका बलिदान कभी भी व्यर्थ न जाए। हम विश्वास करते हैं कि उसे एक सच्चा न्याय मिलेगा और उसके साथ ही इस समाज में या देश के लोगों में उनके जीवन में एक क्रांतिकारी परिवर्तन होगा कि निश्चित ही उनके जीवन में सुरक्षा के नए इंतजाम और प्रबंध किए जाए, वो प्रोटेक्ट किए जाए। धन्यवाद करते हैं। हम विश्वास करते हैं कि आप हमारी प्रार्थनाओं को सुन रहे हैं और इसका उत्तर देंगे। आप न्याय करने वाले परमेश्वर हैं और निश्चित ही न्याय करेंगे। हम धन्यवाद करते हैं कि आपने न्याय कर दिया। धन्यवाद। Thank you divine, thank you God, thank you universe, thank you archangel Michael.